Hi guys welcome to my channel. तो जैसे कि मैंने जैसे कि मैंने पास्ट ब्लॉग में कहा था मैं आपको रेसिपी बताऊंगी अपने, उसका नाम मैं बताना भूल गई थी, अभी बता देती हूँ। उसका नाम है अम, क्या कहते हैं, हम्म, रुक जाओ। उसका हमने रेसिपी देखा था, अब उसमें नाम तो नहीं बताया, तो उसका आप कह सकते हो सूजी वड़ा आलू भर के, ऐसा ही कुछ सूजी वड़ा। एनीवे, तो उसकी रेसिपी बताती हूँ मैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना होता है, हमको करना होता है पानी पानी लेना होता है, उसको अच्छे से डीप हाई फ्लेम पे हाई फ्लेम पे उसको बॉयल होने देता है। जब वो थोड़ा सा गर्म हो जाए तो फिर लो फ्लेम करके उसमें सूजी डालना होता है। सूजी को तब तक मिलाना है जब तक जब तक वो आटे वाले टेक्सचर में ना आ जाए, उसको आटे के जैसे गुन, जब आटे के जैसे गूंदने लगे, ठीक है। तो उसको फिर अगर वो आपके हाथ पे नहीं चिपक रहा है, वो नॉन स्टिक हो वो नॉन स्टिक हो गया है तो ठीक है, उसको आप प्लेट में निकाल लीजिए, हल्का सा ठंडा कर लीजिए, फिर उसको आटे की तरह गूंद लीजिए, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल के उसको अच्छे से गूंद लीजिए। फिर उसको उसको साइड में रख देना है। आपको पोटैटोज़ को बॉईल करना है, ओके। फिर उसका छिलका छील लेना है, फिर उसको मैश कर लेना है। फिर उसमें आपके पास जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल है उसमें डाल देना है चॉप करके। और फिर सबसे इम्पोर्टेंट सॉल्ट, जो सबको पता है। और आपको सूजी में कोई सॉल्ट नहीं डालना है, सूज। और फिर उसमें coriander powder and turmeric powder and red chilli powder, only this ingredients ये डाल के सब आपको बना लेना है, ओके। और फिर हमको जो हमने सूजी का बनाया था उसको छोटा छोटा बॉल्स में क्रिएट कर लेना है। फिर उसको एक कोई आपके पास अगर बटर पेपर है तो ठीक है, नहीं तो कोई भी साफ क्लीन पॉलीथीन लेके उसको उसमें बेल लेना है पतला, ठीक है। पतला भी नहीं ना ज़्यादा मोटा, बस पतला सा हल्का सा बेल लेना है, ठीक है। फिर उसमें जो हमने फिलिंग बनाई वो डाल के आपका मन चाहे शेप बना सकते हैं, बस वो फटना नहीं चाहिए। और इसी तरह करके आपको deep fry deep frying oil में, रिफाइंड ऑयल में उसको हल, उसको फ्राई कर लेना है एंड रेडी। आप उसको किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, अचार, टमाटो केचप, एनीथिंग। तो यही था recipe. Thanks for watching, bye.